नमस्कार स्वागत है आपका विंद भारत में मैं आपके साथ साक्षी गुपता आईए बढ़ते हैं गौशाला जो की पिछले थेकेदारों ने धश्काचार की भेंट चड़ गई थी और फिर सरकार ने दूसरी बार क्या ठीक पैसे से शिक्षक अशोक सिंग पहाडी जो खुद का हार्डवेर की दुकान है और थेकेदारी भी करते हैं पुडे के संरक्षन में यह फिर से दोबारा गौशाला का निर्मान कर कराया जा रहा है जो की बेहत घटिया युक्त बालू वही नाले से उठाया जा रहा है और सीमेंट की मात्रा भी काम मिलाई जा रही है आखिर रेद घटिया गुणवत्ता होना गौशाला के निर्मान सवाल हुई ने उठाया है ग्रामीर में आखिर प्रशासन से जन्ता बार-बार गुहार लगाती है गौशाला आवारा पशो के लिए क्यों नहीं बन जब यही गौशाला का निर्माण कर कराया जा रहा है, तो प्रशासनिक अधिकारियों का नहीं है, कोई ध्यान ना उसे ग्राम पंचायत के सरपंच प्रजापती से बात किया गया, तो बोला गया अभी तो ठीक था पर रेत वहीं से उठा रही है, यहाँ बात किसी से छुपी नहीं है, वहीं से चोरी करके इसका निर्माण कराया जा रहा है, वहाँ घटिया मिट्टी युक्त बालू है, कही ना कही एक बार फिर भ्रश्टाचार की भेंट चड़ जाएगा जब इसी बात को लेकर सिहावल जनपत, सीओ शेलेश पांडे से बात किया गया, तो बताया कि हम इसको जाच करवाते हैं, और फिर कड़ी कारवाई करेंगे, और उसी गाव के ही एक व्यक्ति का आया है, बयान उसने कहा कि हमारे मन करने के बाद भी इस तरह का मनमाना कार्य कराया जा रहा है, यहाँ पर गौसाला क राते हैं, इसमें बालू है, पॉला कि देखो, सिर्मिट भी तो कम डाल रहा है, सिर्मिट की मात्रा कम मिला रहा है, कौन है ठीकेदार? आजय सिंग पहाड़ी, सरफंच, असोक, असोक सिंग पहाड़ी, यही पेसे से सिक्षक हैं पिर भी चोरी का यहाँ काम करा रहे हैं, इसमें को जैसे बोलते हैं तो रात मुठा लेते हैं पीक अप सुठवाते हैं वहां पे ले जाके डम पकराते हैं कितने दिनों से काम चल लाई यह कम से कम 15-20 दूंसे क्या नाम है आपका मेरा नाम है विमल सिंग ग्राम पंचायत पितली इतना ही खबरों का सिलसिला लगातार जारियां बने रहे हमारे साथ नमस्कार